मम्मी मेरा हाथ देखो, मेरी बेटी ने दूसरे दिन मुझे बोला, देखो मेरा हाथ आपके हाथ से जाधर डाख है। इस कॉमेंट ने मुझे एकदम जोका दिया, क्या मुझे शे साल का बच्चा स्कीन कलर के अंतर के बारे में अवैर हो रहा था? क्या उसको गहरे रंग की होने में भुरा लग रहा था? मैं उसके साथ बैठी और हमने बातचीत करी, पता चला वो केवल तवचा के रंगों की तुल्ना कर दे थी, ये उसके ले एक अकरशन का सोर्स था, एक इनसें तुल्ना थी, उसने जो देखा, वो यो ही बयां कर दिया। हम एडल्स की तरह नहीं, जो स्किन कलर को लेकर अपने प्रेजिदिस और बाइसे को लेकर दूसरों से बेदबाव करने लग जाते हैं। नमश्कार पैरंस, I am Dr. Meghna, the therapist mommy. I am a clinical psychologist and parenting coach. और आज मैं डिसकस करूँगी कि हम पैरंस कैसे रिस्पॉंड कर सकते हैं जब हमारी बेटियां कलरिजम फेस करती हैं। यानि की अपने स्किन कलर के बेसिस पर तीजिंग और बेदबाव एक्स्पीरिंस करती हैं। हम ऐसे देश में रहते हैं जहां गोरी तषचा का सम्मान किया जाता है, जहां फेर नेश क्रीम्स किसी भी स्किन प्रड़क्स के मुकाबले सबसे ज्यादा बिगती हैं। और जहां फाइनांचिल सक्सेस और रोमैंटिक सक्सेस भी गोरी तषचा पर टिकी हुई है। इसलिए और भी ज़रूरी है हमारे लिए अपने बच्चों में स्किन डाइवर्सिटी की अवेर्नेस पैदा करना शुरू करना है इसलिए आज मैं कुछ स्ट्राटेजीज शेयर करूगी जिनको यूज करके आप अपनी बेटियों से स्किन कलर के बारे में बात कर सकते हैं ऐसी गुडिया खरीदो जो आपके बच्चे के स्किन कलर से मिलती जुटी हो अपनी पैटि के स्किन कलर को उसको किसी परिवार या कम्यूटी मेंबर से रेफरेंस करें जैसे आपकी skin कित्ती सुंदर है, बिल्कुल आपकी नानी की तरह. Physical appearance के बारे में, हमारे अपने biases and prejudices हमारे बिना जाने हमारे बच्चों में आ सकते हैं. बच्चे हमारे actions or words को observe करते हैं. इसलिए अपने बच्चे के लिए प्रभावी role model बनने के लिए अपने खुद के स्टिरियोटाइप्स को अड्रेस करें और चालेंज करें अपने बच्चे को ऐसी बुक्स पढ़ें जिनमें गहरे स्किन कलर की कालेक्टर्स हों Skin Like Mine by Latasha Perry, Brown Like Dosa, Samosa and Sticky Chicky by Manari and Joshi How Our Skin Sparkles by Aviti Singh ये Children's Books इस थौट को चालेंज करती हैं कि सिर्फ पैर स्किन सुदर हो सकती है और ये बच्चों में positive self-esteem को build करने में मदद भी करती है और ये value inculcate करती हैं कि हमारे thoughts or actions हमको define करते हैं ना कि हमारा रंग अगर कोई आपके बच्चे की skin color पर remark करता है या उसको गोरा बनाने के तरीके suggest करता है तो सुनिश्चित करें कि आपके पास एक द्रिड उत्तर तयार हो जैसे कि no thanks, हमें अपने skin color पर गर्व है या मेरी बेटी के skin color का उपाय प्लास्टिक बॉटल में नहीं है आप जैसे लोगों की bias thinking को change करने में है आपकी शर्मिन्दगी या आपका silence आपके बच्चे को अभास कराती है कि ये topic off limits है या कोई भी आके कोई भी prejudice comment कर सकता है और वो आपको acceptable होगा For 7 to 12 year olds अपने बेटी के dark skin को dark skin women achievers, models, scholars और sports women से associate करे और अपने बच्चे से discuss करें कि media कैसे negative stereotypes को बढ़ावा देता है जैसे Bollywood film सो गाने, गोरे-गोरे मुख्रे पे काला-काला शश्मा या फिर वो जो latest song है, Beyonce शर्मा जाएगी कैसे fair skin को beauty standard बना के promote करते हैं अपने बेटी को वहाँ जाना सिखाएं जहां उसे celebrate किया जाता है, सिर्फ tolerate नहीं उसमें toxic friendships को ख़तम करने का confidence डालिए और उसको ऐसे relationships बनाने के लिए इनका दिश करिए जो उसको positively impact करते हैं so that she can be the best version of herself science का उपयोग करके उससे discussion करिए कि कैसे घहरे रंग के लोग जैसे जो equator के पास की countries में रहते हैं उनकी skin में अधिक melanin होता है, जो उनको कटोर दूप से बचाता है और light skin के color के logo में सूरज की हानिकारग UV किंडों से त्वचा damage होने की और skin canals cancer होने की संभावना जादा होती है इस research को यूज करके आप अपनी बेटी की dark skin को protective shield जैसे label कर सकते हैं For 13 to 18 year olds एक साथ film या TV ads देखते समय अपने बच्चे से negative images को identify करने के लिए कहें कैसे गहरे रंग की लड़कियों को दिखाया जाता है कैसे fair skin को सुंदर्ता और सफलता से equate किया जाता है उससे पूछे उसको कैसा मैसूस होता है जब मीडिया में दिखाया जाता है कि साबली तवचा वाली लड़की या और्टों को खराब या inferior या confident या जो गुरी लड़कियां होती है उनको confident और successful उसके साथ ऐसे शोज देखिए जिन में गहरे रंग वाले आर्टिस्ट को मुख्य भूमिकाओं में रखा जाता है और उनने beautiful, desirable, smart और valuable position किया जाता है beauty is multifaceted अपने बच्चे से ये डिसकस करिए की सुन्दरता की vivid root होते हैं और उसे अलग-अलग रंग और अलग-अलग आकार हो सकते हैं अपनी बेटी को बताई कि वो वो define करती है कि वो कौन है उस्टे लोग में हैं और वो decide कर सकती है कि उसमें क्या skills है क्या qualities है that she is more than her skin color you know finally किस बात ने मेरी बेटी को skin colors में हमारे अंतर को समझने में मदद करी of course मैंने उसे समझाया कि कैसे melanin की मात्रा skin color को प्रभावित करती है फिर हमने world map पे वो countries देखी जो equator के पास हैं और जो ज़्यादा melanin वाले लोगों से populated है लेकिन जिस चीज ने उससे वास्तव में अंतर समझने में मदद करी वो था जब हमने reframe किया उसकी skin का रंग जैसे दोसा और मेरा जैसे bread अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो मेरा चानल The Therapist Mommy को सब्स्राइब करना ना पुलेगा नमस्कार